और कैसे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का टीईसी The Engineer's Choice पे। और ये वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाली है हमारे सेकेंड ईयर के जो भी स्टूडेंट्स हैं, दोस्त हैं, उनके लिए। और ये कहीं ना कहीं फर्स्ट ईयर वालों के लिए भी है कि उनको भी अभी जानकारी हो जानी चाहिए कि आपके एग्जाम कभी भी हो सकते हैं। तो पहले ये समझ लो कि अभी जो प्रोटेस्ट हो रहा था, हर एक कॉलेज में प्रोटेस्ट हो रहा था, क्योंकि बहुत ही बिग मार्जिन में बच्चों का लगा था ईयर बैक। आपको जैसे फर्स्ट ईयर का रिजल्ट आया, सेकंड सेमेस्टर का रिजल्ट आया कुछ दिन पहले, कितना बवाल हुआ इसमें सभी को पता है। हर एक कॉलेज में बहुत सारी चीज़ें हुई हैं, बहुत सारे प्रोटेस्ट, बहुत तरीके के प्रोटेस्ट हुए हैं। इसमें से कुछ निगेटिव रिव्यू निकल के आए थे, लेकिन कुछ पॉजिटिव रिव्यू भी निकला है। आप लोग जो बीयू गए थे उसका भी बहुत अच्छा रिव्यू एक निकल के आया है। और अभी आप सभी के कॉलेज ग्रुप में एक सर्कुलेट हो रहा है एक मैसेज, और ये ऑफिशियल ग्रुप है तो हम अभी इसकी पुष्टि हम नहीं करते हैं कि ये कंफर्म, अभी नोटिस नहीं आया है, लेकिन ये अपडेट आया है। और कॉलेज के ऑफिशियल ग्रुप में हम मतलब कहीं ना कहीं ये बात सच है। और ये सच बात क्या है कि आप लोगों का फाइनली Special Exam होने वाला है, जिनका भी ईयर बैक हुआ था। तो आपके लिए बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेसन्स है कि आपका फाइनली अब एग्जाम हो रहा है और आपका एक साल बच जाएगा। अब अब मेहनत करनी है आप लोगों को। तो पहले एक बार समझ लो कि क्या आया था अपना, ये सभी जगह यही सर्कुलेट हो रहा है ना, सेम मैसेज है ना, कि आपका जो है Special Exam हो रहा है, जो भी बच्चे फेल हुए थे सेमेस्टर एग्जाम, ठीक है, उनका क्या है कि फर्स्ट सेमेस्टर वालों का एग्जाम हो रहा है सोलह, देखो डेट देख लो अच्छे से, अभी इसका डेट शीट आएगा, एग्जाम का पूरा शेड्यूल आएगा, पहले डेट शीट देख लो, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस और इक्कीस मार्च को फर्स्ट ईयर वालों का, फर्स्ट सेमेस्टर वालों का है। उसके बाद फिर आपका सेकेंड सेमेस्टर वालों का जो एग्जाम होगा वो आपका होगा first, second, third, fourth and fifth April को। तो ये दोनों एग्जाम आपका हो जाएगा। और एक और चीज़ इसमें मेंशन किया गया है कि जब तक इसका रिजल्ट नहीं आ जाता तब तक आपका जो है सो थर्ड सेमेस्टर का एग्जाम नहीं होगा। तो ये दोनों एग्जाम हो जाने के बाद इसके जब रिजल्ट आएंगे उसके बाद एक डेट पब्लिश होगा जिसमें आपका एग्जाम होगा इसका। तो अभी ये चीज़ समझ लो कि आपका एग्जाम अभी थर्ड सेमेस्टर का एग्जाम नहीं होने जा रहा है, जिनका भी मतलब कैरी ईयर बैक नहीं लगा था, जिनका कैरी था तो उनको प्रिपरेशन करनी थी। और कहीं ना कहीं एग्जाम जो होने वाला था तो पाँच तारीख से होने वाला था, ये तो आप सभी को पता था। लेकिन इतने सारे प्रोटेस्ट की वजह से ही कहीं ना कहीं ये इसका फल पड़ा यही निकला है कि आपका जो Special Exam फाइनली हैपनिंग हो रहा है। और एक और नोटिस अभी बीसी भागलपुर के नोटिस में आया था, उसमें आप देख लो क्या नोटिस आया था। पहले ये नोटिस, नोटिस अपन देख लेते हैं। ये नोटिस एक आया है और यह डेट कितना है, एक तारीख के डेट में ही आया, जिसमें यहाँ पे मेंशन किया गया हुआ है कि आपका एडमिशन जो बंद हो गया था, एडमिशन को बंद कर दिया गया हुआ था सेकेंड ईयर के लिए, उसे फिर से ओपन कर दिया और ये एक से लेकर नौ तीन तक भराने वाला है, जिसके लिए आपका जो प्राइस वगैरह वो यहाँ पे दिए हुए हैं। और ये आप जरूरी नहीं है कि निर्धारित डेट में ही आप थोड़ा सा अगर डिले भी कर देते हो तो आप फाइन के साथ ये कर सकते हो। तो बिल्कुल आपको आप ये समझ लेना है कि आपका जो है तो ईयर कहीं ना कहीं बच गया है, बस आपको मेहनत करनी है। अभी जो है Special Exam होगा उसमें जम के मेहनत करनी है और आपको मार्क्स गेन करने हैं। तो ये चीज़ें आपने क्लियर कर ली बहुत अच्छे तरीके से।
ये नोटिस कहीं ना कहीं आप लोगों ने बहुत जगह देखा है, है ना। अभी बहुत सभी कॉलेज के ग्रुप में अभी वायरल हो रहे हैं ये मैसेज, और अभी ऑफिशियल का एक वीडियो भी आया है जो कहीं ना कहीं आपके ग्रुप वाले, कॉलेज वाला जो ग्रुप है उसमें भी कहीं ना कहीं आया होगा, बच्चों किसी बच्चे ने भेजा होगा तो आपने देखा होगा। तो मिला जुला के बात यही है कि फाइनली आपका Special Exam हो रहा है और आपका जो थर्ड सेमेस्टर का अब एग्जाम होगा, जिनका भी ईयर बैक नहीं लगा था उनका जो थर्ड सेमेस्टर का एग्जाम होगा वो इसके रिजल्ट के बाद, तो कहीं ना कहीं ये अप्रैल में आपको मिड अप्रैल या फिर मिड अप्रैल तक अगर रिजल्ट दे देता है तो अप्रैल के लास्ट तक आपका एग्जाम हो सकता है थर्ड सेमेस्टर, भले ही लेट होगा लेकिन भले आपका एक साल बच रहा है। आपके दोस्तों का जो भी जिनको भी कैरी लगा था, ईयर बैक नहीं लगा था, लेकिन हर एक कॉलेज की वही हाल है। आप किसी भी कॉलेज का ले लो, बहुत सारे कॉलेज ऐसे थे जिसमें 70% 80% बच्चे भी ईयर बैक का शिकार हुए, और साथ में कहीं ना कहीं ऐसा भी था 30% 20% भाई बीसी भागलपुर के बच्चे, एमआईटी के बच्चे को भी लगा। ऐसा नहीं है कि मतलब कॉपी में कहीं ना कहीं तो कुछ ना कुछ फॉल्ट हुआ होगा बीयू की तरफ से, तो उन्होंने अपना फॉल्ट को यहाँ सही करा है और फाइनली आपका Special Exam हो रहा है, जिसकी प्रिपरेशन आप करना शुरू कर दो। और ये वीडियो दोस्तों को भी जरूरी शेयर कर दो जिससे उनको भी ये गुड न्यूज़ पता चल जाए। एंड वीडियो को अच्छी तरह से शेयर कर दो, लाइक कर दो और कमेंट में बताओ इसके अलावा भी अगर कोई जानकारी चाहिए तो। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।